थॉम्सन के परमाणो मौडल के अनुसार सोने स्वन के प्रतेक परमाणों का द्रवेमान समान रूप से वितरित होता है इसलिए उन्हें अपेक्षा थी कि अल्फाकन थोड़ी विचलित होकर निकल जाएंगे पर ऐसा नहीं हुआ उन्होंने अलोकन के दौरान यह देखा की अधिकांश अल्फाकन स्वन पत्तर के आर पार सीधे निकल जाते हैं जिससे पता चलता है कि परमाणों में अधिकतर स्थान खाली है बहुत कम कण अपने मार्ग से विच्छे पित होते हैं जिससे यह याथ होता है कि परमाणों में धनावेशित भाग बहुत कम जगह गेरता है लगभग 20,000 कणों में से एक कण सोने के अत्यंत महेन पत्तर से टकरा कर उसी दिशा में लोट गया जिस दिशा से वह निकला था यदी अलफा कन टकरा कर वापस आ रहा है तो इसका तातपर है कि वहाँ पर द्रविमान वाला भाग काफी संकुचित है ना कि फैला हुआ अर्थात परमाणों का द्रविमान वाला भाग परमाणों के बहुत ही कम आयतन में सीमित है इस तरह रदरफोर्ड ने यह विचार रखा कि परमाणों में धनावेश तथा द्रविमान एक बहुत ही छोटे आयतन में होता है जिसे उन्होंने नाभिक कहा और उसके चारो तरफ इलेक्ट्रॉन परिक्रमा करते हैं तथा प्रतेक इलेक्ट्रॉन का परिक्रमा पत अलग होता है इस तरह रदरफोर्ड ने प्रयोग के आधार पर परमाणू का नाभिकी मॉडल दिया लेकिन इलेक्ट्रॉन कैसे वित्रित होते हैं यह डेनमार्क के एक भौतिक शास्त्री नील्स बोर्ड ने बताया न्यूजीलेंड के इ रदरफोर्ड जिन्हें नाभिकी रसायन के जनक के रूप में भी जाना जाता है उन्हें परमाणू के नाभिकी खोज के लिए 1908 में नोबल पुरसकार दिया गया अलफा कंड प्रकेणन प्रयोग जिसमें उन्होंने सोने के अत्यंत महें पत्तर लगभग 100 नैनो मेटर पतली पर आवेशित अलफा कंडों की तेज बोचार की और इस प्रयोग से उन्होंने निसकर्ष निकाला कि नाभिक के त्रिज्या परमाणू के त्रिज्या से दसकी पांच गुना छोटी है